आप सभी को नमस्कार धन्यवाद आज अब इस प्रेस कॉन्फरेंस के लिए आए हैं एक बहुत ही गंभीर और महत्वपूर्ण मसले पर ये प्रेस कॉन्फरेंस है बंदुगर्ण आप जानते हैं कि आम आद्मी पार्टी के नेता राज्यसभा के सांसत संजे सिंग जी की कल इडी ने गिरफतारी की है शराब घोटाले के केस में गिरफतारी हुआ है और उसको लेकर जिस प्रकार की राजनीती आम आद्मी पार्टी कर रही है ये आज पूरा देश देख रहा है यहां आद्मी पार्टी का चरित रही है सीना ठुक करके घोटाला करो और जब पकड़े जाओ तो उस पर राजनीती आरंब कर दो मैं आज सवाल पूछना चाहता हूँ आम आद्मी पार्टी से कि अभी तीन-चार दिन पहले पंजाब में सुकविंदर सिंग कहरा जो पंजाब के कांगरेस के विधायक है ड्रग्स केस में उनकी गिरफ्तारी होती है उनको ड्रग्स के केस में एरेस्ट किया जाता है पुराना केस था केस चल रहा था गिरफ्तारी होती है आम आद्मी पार्टी प्रेस कॉन्फरेंस करके कहती है law will take its own course जब पंजाब में जहां आपकी सरकार है वहां पर कांगरेस जो आपकी विपक्षी पाटी है जब उसके सदस्य और उसके विधायक गिरफ्तार होते हैं तो law will take its own course और जब आपके विधायक या आपके सांसर गिरफ्तार होते हैं शराब घोटाले में वहां ड्रग्स का केस था यहां शराब का केस है तो आप कहते हैं law should not take its course यह तो बौकलाहट का मामला है यह double standard आखिरकार क्यों है यह सवाल भारतिय जनता पार्टी आजाम आदमी पार्टी से पूछना चाहती है बंदुगर्ण आखिरकार यह शराब घोटाला क्या है और यह जो गिरफ्तारी हुई है संजय सिंग जी की यह क्यों हुई है आप सभी जानते हैं 2022 में शराब घोटाले को लेकर यह जो लिकर स्कैम हुआ था दिल्ली के अंदर इस शराब घोटाले को लेकर CBI ने Central Bureau of Investigation ने एक केस दर्ज किया थी चुकि इस पूरे मामले में मनी लॉंडरिंग हुई थी और जहां भी मनी लॉंडरिंग होती है वहां प्रवर्तन निर्देशालय अर्थात जिसको अंग्रेजी में Enforcement Directorate ED कहते हैं वह भी केस दर्ज करता है और चुकि यहां मनी लॉंडरिंग हुई थी इसलिए ED ने भी केस दर्ज किया है कई लोग इसमें जेल में गए मनी शिशोदिया जेल में गए कुछ अधिकारी भी इसमें जेल में गए हैं और कुछ व्यवसाई जो इस पूरे प्रक्रिया में घोटाले में जुड़े हुए थे वो भी जेल में आप सभी जानते हैं कि कुछ व्यवसाई जो जेल में गए थे कुछ businessman जो जेल में गए थे excise scam में सराब गोटाले में उनमें से एक आगे चलकर दिनेश अरोडा ने कहा कि मैं गवाही म्यूंगा अप्रूवर बनुग वह आप्रूवर बने और जब दिनेश अरोडा अप्रूवर बने तो जिस प्रकार की बातों को उन्होंने सामने रखा वो आज पब्लिक डोमेन में है मैं जो भी कह रहा हूं अपने मन से नहीं कह रहा हूं मेरे पास कुछ ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं है जो किसी और ने मुझे बताया है यह सब कुछ पब्लिक डो आसा दिनेश अरोडा ने किया दिनेश अरोडा जो अप्रूवर है उसने कहा 2020 में संजय सिंग जी ने फोन किया दिनेश अरोडा को और संजय सिंग जी ने मुलाकात की दिनेश अरोडा के साथ दिनेश अरोडा जो बिजनेसमैन है जो रेस्टूरेंट चलाते हैं दिल्ली मे उनको संजे सिंग्जी ने 2020 में फोन करके कहा कि चुनाव दिल्ली के आ रहे हैं मोटा पैसा इखटा करना है आप रेस्टुरेंट और बार वालों से बात करो और ये पैसा इखटे करने का काम करो और आप देखिए किस प्रकार से इस बात को लेकर पैसा इखटा करने का काम दिनेश अरोडा ने पूरे दिल्ली में बिजनेसमेन और बार के जो सदस्य थे उनको लेकर उन्होंने रेस्टूरेंट और बार के जो लोग थे उनको लेकर एक मोटा माल इखटा दिनेश अरोड़ा भी किया और केवल संजय सिंग ही इन्वाल्ड वा ऐसी बात नहीं है संजय सिंग ने दिनेश अरोड़ा को मनीश शिशोदिया से भी मिवाया और बाद में लाखो में पैसा कलेक्षन करके ये पैसा मनीश शिशोदिया और संजय सिंग के हवाले दिनेश अरोड़ा नी किया बदले में क्या मिला जिसको अंग्रेजी में क्विड प्रो को कहते हैं आप अगर चार्डशीर पढ़ेंगे तो दिनेश अरोडा खुद सुईकार करते हैं कि उनका कोई मामला एक्साइज डिपार्टमेंट में पसा हुआ था और बदले में दिनेश अरोडा ने कहा मैंने मोटा माल इखटा किया है ये पैसा मैंने मनीश शिशोदिया और संजे सिंग को दिया है संजे सिंग के कहने पर तो मुझे इस एक्साइज के केस से निकाला जाए मुझे इस एक्साइज के काम में मदद की जाए मनीश इशोदिया ने संजय सिंग के कहने पर एक्साइस के केस में मदद करते हुए दिनेश अरोडा को मदद दिया तो आप सोच के देखिए किस प्रकार से एक क्विढ प्रो को का मामला बनाया गया किस प्रकार से इस विशय को एक दूसरे के लिए मदद की गई बंदुगन मुझे तो बड़ा आश्चरिय लगता है कि इतना बड़ा मामला होने के बाद हुई जब जैन्वरी में एकसाइस डिपार्टमेंट ने एडी ने संजे सिंग के नाम को अपने चार्डशीट में दाखिल किया चार्डशीट में लगाया उस समय काफी हंगामा और बवाल कटा आपको याद होगा संजे सिंग जी ने प्रेस कॉन्फरेंस किया था और कहा था कि इडी ने गलती से मेरे नाम को अपने चार्डशीट में लिखा है केवल संजे सिंग नहीं अर्विंद केजरिवाल जी ने भी कहा कि संजे सिंग ने हडका दिया एडी को पैंट गीली हो गई इत्यादी इत्यादी मगर वास्तविक्ता यह थी कि एडी ने संजे सिंग जी के नाम को अपने चार्डशीट में चार जगह लिखांकित किया था इडी हैट पुट दे नेम अफ संजे सिंग फोर प्लेसे जिसमें से तीन जगह सही था एक जगह टाइपो एरर होने के कारण नाम जुड़ गया था जिसको की कोट में इडी ने कहा कि तीन जगह जो संजे सिंग के नाम को लिखा गया है ये सही लिखा गया है उसके बावजूद जिस प्रकार का ड्रामा संजे सिंग अर्विंद केज़िवाल और हम आदमी पार्टी ने किया है यह सब आप देख सकते हैं आपके सामने अर्विंद केज़िवाल और संजय सिंग ये जूट बोल रहे थे कि ED के चार्शीट में उनका नाम नहीं थे ये शराब नीती आखिरकार क्या है इसके बारे में भी मैं बताऊंगा मगर कल मुझे बड़ा आश्चरे लग रहा था कि अर्विंद केज्रिवाल कल रात को कह रहे थे जब जेब कत्रा पकड़ा जाता है तो उसके घर से उसके जेब से पटुआ निकलता है उसके जेब से एक पर्स निकलता है जब चेन स्नैचर पकड़ा जाता है तो उसके घर से उसके जेब से वो सोने की चेन निकलती है जिसे छीन के वो भाग रहा होता है जब चिंदी चोर पकड़ा जाता है चोटा सा चोर पकड़ा जाता है तो उसके घर से टूटी पकेट जो इत्यादी वो चोरी का समान इखटा करता है वो चोरी का समान निकलता है जब डगेट पकड़ा जाता है तो उसके घर से चर्रे और कटे पकड़े जाते हैं मगर जब भरस्टाचार का डॉन पकड़ा जाता है तो उसके घर से बटवा नहीं निकलता उसके घर से चेन नहीं निकलता उसके घर से कोई चोरी का टोटी नहीं निकलता उसके घर से छर्रे और बंदूक नहीं निकलते उसके घर से incriminating documents अर्थात दस्तावेज निकलता है दस्तावेज जो कई बार mobile phone के अंदर और कई बार laptop के अंदर बंद होता है ऐसे दस्तावेज निकलते हैं और आज मैं सुत्रों के हवाले से कह सकता हूँ कि जिस प्रकार कल रेड हुआ संझे सिंजी के घर में और जो दस्तावेज संझे सिंजी के घर से निकले हैं वो आम अदनी पार्टी के बहुत ऊपर तक पहुँच रहे हैं इंगित बहुत ऊपर तक हो रहा है आज आप एक बात जान लीजिए यह आम अदनी पार्टी यह कोई जेब कत्रा नहीं है यह आम अदनी पार्टी कोई चेंड स्नैचर नहीं है यह आम अदनी पार्टी कोई चिंदी चोर नहीं है यह आम अदनी पार्टी कोई साधारन डकैत नहीं है यह डौन है भरस्ताचार के डौन इस कारण से जिस प्रकार की बौकलाहट आम अद आदनी पाटी में आज देखने को मिल रहा है ये पूरा हिंदुस्तान देख रहा है और जहां तक अरविंद केज्रिवार और आदनी पाटी का सवाल है ये जो परशन भीच भीच में उठाते हैं और कहते रहते हैं कि आज इन्होंने मनीश शोदिया को गिरफतार कर लिया इसके घर से फिर कागज निकलता है फिर वो बताता है कि आरे मुझे तो फलाने ने बताया था उसके बाद बड़ा चोर पकड़ा जाता है उसके बाद थोड़ा बड़ा चोर और पकड़ा जाता है और अंत्तो गत्वा सबसे बड़ा जिसके कहने पर ये सब कुछ हुआ था वो पकड़ा जाता है इस कारण से इसमें किसी प्रकार का संदेह मत रखिये कि किसी को छोड़ा जाएगा जो लोग इन्वाल्व है इस सरा गोटाले में क्यूंकि इसमें करोडों के राजस्व की नुकसान हुई करोडों के राजस्व का नुकसान हुआ है जो लोग इसमें इन्वाल्व है उन में से किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा किसी को भी नहीं बक्षा जाएगा मुझे याद है जहां तक ये शराब गोटाला है 22 मार्च 2021 को नई शराब नीती न्यू एकसाइस पॉलिसी दिल्ली सरकार ने बनाया था और 17 नवंबर 2021 को इसे लागू किया गया था 17 नवंबर 2021 उस समय खुद अरविंद केजरीवाल जी ने प्रेस कॉन्फरेंस करके कहा था कि पूरे विश्यों में इस प्रकार की शराब नीती कहीं नहीं होगी राजस्व आगे बढ़ेगा हम माला माल हो जाएंगे पहली बार पूरे विश्यों में ऐसा हुआ कि बोतलें तो ज़्यादा बिकी पैसा कमाया ऐसा बताए दुनिया में कहीं आपने सुना है शराब की बोतल ज़्यादा बिके और पैसा और राजस्व कमाये ऐसा पूरे विश्यों में कहीं नहीं होता है ये पहली बार पूरे विश्यों में ऐसा हुआ बंदुगण भारतिये जनता पाटी ने कुछ सवाल बार बार पूछे थे आज दुबारा ये सवाल शराब नीती को लेकर संजै सिंग को लेकर मनीश शिशोधिया को लेकर मैं दुबारा पूछता हूँ क्योंकि संजै सिंग भी गिरफतार हुआ आपने पहली बार ऐसा हुआ दिल्ली में और क्यूं किया ऐसा कि कानूनी सला के बावजूद आपको एक्साइज डिपार्टमेंट ने कानूनी सला दिया था कि आप अपने पुराने शराब नीती को मत बदले उसके बावजूद आपने पुराने शराब नीती को बदला क्या कारण था आपने बदला क्या कारण था कि manufacturer के हाट में retail देना ये गैर कानूनी है मगर आपने manufacturer के हाट में retail दिया क्या कानून था कि पहली बार हिंदुस्तान के किसी राज्य में ऐसा हुआ कि पहले शराब पे commission 6% का होता था 2% का होता था माफ कीजिएगा पहले 2% का कमिशन होता था उसे बढ़ा करके 12% का कमिशन किया गया और उसमें से राउंड ट्रिपिंग करके 6% आम आदमी पार्टी के ट्रेजरी में जाती थी आम आदमी पार्टी कमाती थी आप बताईए दो प्रतीशत से बारा प्रतीशत बढ़ाने का काम शराब नीती में कमिशन बढ़ाने का काम कारोबारियों का प्राइवेट इंडिविजुल्स का ताकि ये पैसा आम आदमी तक पहुंचे इसके पीछे मनीश शोदिया और संजय सिंग थे इसलिए बेधड़क कानून अपना काम करेगी और जो लोग जनता के पैशा को सराब के माध्यम से लूटने का काम कर रहे थे उनको छोड़ा नहीं जाएगा क्या कारण था कि 145 करोड रुपिया ये शराब कारोबारियों का माफ किया गया वह भी बिना किसी कैबिनेट के नोट के बिना कैबिनेट के मंजूरी के 145 करोड रुपिय शराब कारोबारियों का माफ किया गया किसने इजाज़त थी अगर संजे सिंग जी और मरीशी शोदिया इसमें रेस्पॉंसिबल है तो क्या कानून उनको छोड़ देगी या कानून का हाथ इनके गिरेबान तक पहुँच पूचना चाहिए एरपोर्ट जोन में एरपोर्ट अथॉरिटी ने शराब के ठेके खोलने को मना कर दिया उसके बाद 30 करोड रुपए एरपोर्ट जोन के जो लाइसेंस होल्डर थे शराब के दुकानों के उनको आपने वापस कर दिया जबकि ये पैसा जब ठोना ये 30 करोड रुपए जनता का आपने वापस क्यों किया अपने मित्रों को इसका जवाब संजय सिंग दे संजय सिंग जिसे हम यह भी पूछना चाहते कि आप बताईए आखिर क्या कारण था कि बिना किसी ठीक ठाक तरीके से रिसर्च किये हुए जिस शराब नीती को आप ल आप यहां वहां की बाते करते हैं अरविंद केजरिवाल जी मगर आप काम की बात कोई नहीं करते हैं आज आप बताईए अगर आपने काम की बात की होती कोट में जाकर आपने सही आकड़े रखे होते तो आपके डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर मनीश शिशोदिया क्या हुए थे तो आप उनके घर चले गए थे जैसे आज संजे सिंग के घर गए हैं आप इनके घर चले गए सब कुछ आपने किया मगर कोट में आपके पास अगर तथ्य होता तो पेश करते तो आज सत्तेंद्र जैन और मनीश शिशोदिया बाहर होते बेल पे कोट के अंदर न पकड़ा गया हो चाहे भ्रश्टाचार में पकड़ा गया हो हमेशा उन मंत्रियों के साथ अर्विंद केजरीवाल पहले तो खड़े होते हैं उसके बाद टाइं टाइं फिस हो जाता है उसके बाद वो एक दिन नजर नहीं आते हैं संजे सिंग जी के साथ भी यही होने वाला संजे सिंग जी के साथ भी यही होने वाला है आपचारिकता निवादी है उनके घर पे जाके प्रेस कॉंफरेंस करके अब बूर के देखने वाले नहीं है और याद करिए कल अर्विंद केज्रिवाल जी प्रेस कॉन्फरेंस में कह रहे है थे पी-एम बॉकला गए प्राइम मिनिस्टर डर गए अरे संजे सिंग जी ये शेर आया शेर आया ये हर दिन नहीं चलता है कहानी जब गुजरात के चुनाओ थे गुजरात के चुनाओ के समय मनीश इशोदिया जी की गिरफतारी हुई थी आप ही ने प्रेस कॉन्फरेंस करके कहा था कि मनीश इशोदिया की गिरफतारी हो गई छे प्रतीशत वोट बढ़ जाएगा आम आदमी पाटी जीत जाएगा आम आदमी पाटी प्रचंड बहुमत के साथ गुजरात में सरकार बना रही है इसके मोदी जी डर गए है जमानत चप्त हुई आपकी एक सीट नहीं जीत पाए आप वहाँ पर और आज फिर से वही डायल फिर से वही डायलोग डर गए बोखला गए अरविंद जी हम डरे नहीं हम बोखलाते नहीं हमने कमर कसा है भरस्टाचार को मिटाना है और आप जैसे लोग जीनोंने पन्ने निकाले थे कि ये देश के सबसे भरस्ट नेता है जिनमें लालू प्रशाद यादव का भी नाम जिनमें सोनिया गांधी का भी नाम था जिनमें राहुल गांधी का भी नाम था जिसमें राबट वाडरा का भी नाम था आज गलबहिये करते फिर रहे हैं उनके साथ अरविंद केज्रिवाल जी आपके ही शब्द थे कि ये देश के सबसे भरस्ट नेता हैं उनके साथ आज घमंडिया अलायंस आप बना रहे हैं डरे घमंडिया अलायंस आपने चोरी की है आपने भरष्टाचार किया है तो डरना तो पड़ेगा क्यूंकि जनता की पैसा कोई लुट लेगा ये नहीं हो सकता है ना खाऊंगा ना खाने दूंगा हो सकता है अरविंद केजरिवाल जी आप ये भूल गएं मगर दुबारा भारतिय जनता पाटी आपको याद दिलाती है ना खाऊंगा ना खाने दूंगा और जिसने खाया है उससे निकलवाऊंगा बहुत बहुत धन्यवाले